हाय गाइस, इस वीडियो में हम यूजी, पीजी और पीएचडी इन तीनों के काउंसलिंग के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज के डेट का, उसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं यूजी वालों का, मतलब CGPAT वालों का। इनका नोटिस बोर्ड में बताया गया है the mop up counselling will not be held from thirteen eleven twenty twenty to sixteen eleven twenty twenty. मतलब तेरह नवंबर से सोलह नवंबर तक आपका क्या होगा, मॉपअप राउंड नहीं चलेगा। नेक्स्ट जो राउंड होगा वो आपका सत्रह तारीख से चलना चालू हो जाएगा। ये आज का ही डेट का आपका क्या है, नोटिस निकला हुआ है। अब बात करते हैं, यहाँ पे आपका सबसे ज़्यादा डाउट आ रहा है कि मॉपअप राउंड कब तक चलेगा और सीट कन्वर्जन काउंसलिंग का क्या हाल है। ठीक, तो आइए हम इसी पर बात करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले मॉपअप काउंसलिंग का जब भी आपको कोई नोटिस आ रहा है तो उसके साथ आपका एक कन्वर्ट आ रहा है, कन्वर्जन। यहाँ पे लिखता है UG counselling mop up and conversion. तो ये दोनों को मिला करके क्या कर रहा है, एक बोथ ऑफ, यानी कि दोनों को लेकर के काउंसलिंग कंप्लीट कर रहा है Igkv Raipur. ऑफिशियली नोटिफिकेशन में अगर आप आएंगे तो यहाँ पे भी लिखा है मॉपअप एवं कन्वर्जन काउंसलिंग 2020। ठीक है, अब बात करते हैं आपका उस डाउट के बारे में कि ये कब तक चलेगा। तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट आपको दिया हुआ था, यह काउंसलिंग कई चरणों में समस्त सीटों के भरने तक। क्या लिखा, समस्त सीटों के भरने तक, मतलब जब तक सीट खाली है तब तक ये राउंड चलते रहेगा। ठीक है, मॉपअप राउंड के अभ्यर्थियों की सूची समाप्त होने तक जारी रहेगी। तो ये कब तक चलेगा, जब तक आपका सूची यहाँ पे रहेगा, जब तक यहाँ पे सीट कॉलेज में बचा रहेगा, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, तब तक आपका मॉपअप राउंड चलेगा। इसके आगे यहाँ पे बताया गया था कि मॉपअप राउंड में आरक्षित वर्ग में अभ्यर्थी उपलब्ध ना होने पर नियम अनुसार सीटों का कन्वर्जन किया जाएगा। तो अगर मॉपअप में अगर एसटी का सीट खाली है और एसटी का कोई अगर बच्चा नहीं है, वहाँ पे कोई स्टूडेंट है नहीं लेने वाला, ओबीसी का खाली है, पीएच का खाली है, नक्सल का खाली है, तो उस सीटों को तुरंत ट्रांसफर कर दिया जाएगा कन्वर्जन में। और ये जो आपका रजिस्ट्रेशन हुआ था यहाँ पे आप देख सकते हैं बाईस से पच्चीस तक का, इसी रजिस्ट्रेशन में जो भी यहाँ पे स्टूडेंट जिनका रैंक फंसेगा उनको कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा। तो अभी आपको ये क्लियर हो गया होगा कि आपका अभी जो मॉपअप का जो डेट है आपका तीन दिन यहाँ पे नहीं चलने वाला है, तेरह से सोलह तक नहीं चलेगा, सत्रह को चलेगा। और सीट कन्वर्जन काउंसलिंग जो है वो आपका इसमें मर्ज करने का पूरा पूरा बात है। जैसा कि आप यहाँ पे ऑफिशियली जो स्टेटमेंट आता है, हर बार का जो आपका रिपोर्ट आता है उसमें आप देख सकते हैं कि मॉपअप एंड कन्वर्जन दोनों को साथ में ऐड करता है। क्लियर है। अब बात करते हैं पीजी ऑनलाइन काउंसलिंग दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए, यानी एमएससी और एमटेक वालों के लिए। तो यहाँ पे मेंशन किया है आज ही के डेट का आपका ये शेड्यूल जो आपका रिवाइज किया गया है ये आपका दिया है। आइए इस पर हम चर्चा करते हैं। दावा पत्ती के निराकरण पश्चात मेरिट रैंक जो आपको देगा, ठीक है, आप अपने लॉगिन आईडी पर देख पाएंगे मेरिट रैंक आपका कृषक रैंक हो गया, आपको OBC rank, ST rank, female rank, ये आपको सत्रह नवंबर दो हज़ार बीस को मिलेगा, मतलब दिवाली के बाद आपको मिलेगा। फिर आपका क्या करेगा, मेरिट लिस्ट आपको देगा और कॉलेज अलॉटमेंट लेटर, ये जो आपका मेरिट रैंक बनेगा इसी के लिस्ट के आधार पे आपको कॉलेज अलॉट करेगा उन्नीस तारीख को।
सत्रह को आपको मेरिट रैंक देगा, उन्नीस को आपको कॉलेज अलॉटमेंट हो जाएगा। बीस से आप क्या कर पाएंगे, अपना एडमिशन ले पाएंगे। यहाँ पे देखिए लिखा है कि आवंटित प्रोविजनल सीट को सुरक्षित एवं प्रवेश सुनिश्चित करने हेतु आपको फीस ऑनलाइन अपने आईडी से पेमेंट करना पड़ेगा 20 से 23 नवंबर 2020 तक। मतलब चार दिन का आपको टाइम मिलेगा, 20, 21, 22, 23, चार दिन आपको पेमेंट करने का, सीट को कंफर्म करने का आपको मिलेगा, ठीक है। इसके बाद 21 से आपका क्या हो जाएगा कि जो यहाँ पे अभ्यर्थी सीट को नहीं लेना चाहते हैं तो यहाँ पे उनके लिए बताया गया कि सीट आवंटन के पश्चात अभ्यर्थी किसी कारणवश अगर आप फीस जमा नहीं करते हैं, भी सुरक्षित नहीं कर पाते हैं, परंतु सेकेंड राउंड में आप भाग लेना चाहते हैं तो आपको फ्लॉट का ऑप्शन करना पड़ेगा, ये चूज़ करना पड़ेगा आपको 21 से 24 नवंबर 2020 तक। और इसके बाद अगर आप सीट को निरस्त कराना चाहते हैं, अगर आपने पेमेंट कर दिया है फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे एडमिशन से बाहर होना है, पीजी नहीं करना है या सीट विड्रॉल कराना है, तो 21 से 24 नवंबर तक आप फिर से सीट विड्रॉल का भी काम कर सकते हैं। सेम इसके बाद आपका सेकंड काउंसलिंग का डेट 25 से चालू हो जाएगा, जो कि आपका 30 नवंबर तक यहाँ पे चलेगा। 30 नवंबर को आपको जितना भी सीट खाली होगा उसका यहाँ पे रिक्त सीटों की जानकारी फिर से दिया जाएगा, दो बार आएगा। उसके बाद 4 से 5 दिसंबर का आपका क्या होगा, मॉपअप कन्वर्जन काउंसलिंग यहाँ पे चलने की बात है। तो ये पूरा आर्टिकल है, आपको मिल भी गया होगा, बट आप यहाँ पे एक बार अच्छे से समझ लीजिए। अब बात करते हैं पीएचडी वालों के लिए, तो यहाँ पे भी आज नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो कि रिवाइज है। तो इनका जो आपका है दावा आपत्ति के निराकरण के पश्चात इनका मेरिट रैंक आपका आएगा 18 नवंबर को, ठीक है। और सीट अलॉटमेंट इनको होगा 20 नवंबर को। फिर ये ऑनलाइन पेमेंट कर पाएंगे, सीट को कंफर्म कर पाएंगे 21 से 24 तारीख तक। और अगर ये पेमेंट नहीं करना चाहते हैं या चूक जाते हैं पेमेंट करने से और नेक्स्ट राउंड के काउंसलिंग में भाग लेना चाहते हैं तो 22 से 25 नवंबर तक ये अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह अगर ये एडमिशन करा लेते हैं, उसके बाद इनको लगता है कि सीट कैंसिल कराना है तो 22 से 25 नवंबर तक का इनके पास इनके पास फिर से टाइम रहेगा। और 26 नवंबर से आपका सेकंड काउंसलिंग का जो प्रोसेस है पीएचडी वालों के लिए चालू हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने यूजी, पीजी और पीएचडी तीनों के लिए यहाँ पे जो महत्वपूर्ण तथ्य थे उस पर हम बात किए।
वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। तब तक जय हिंद, जय भारत।